नमस्कार, UFT न्यूज 24 में आपका स्वागत है। रुक करते हैं खास खबर पर। UFT न्यूज 24 की खबर का बड़ा असर हुआ है। हमने आपको दिखाया था कि ग्राम ढकरौली के राशन डीलर बाला देवी के खिलाफ ग्रामीणों ने sdm से शिकायत की थी, जिसके बाद जवाबी कार्यवाही में sdm ने राशन की दुकान को निलंबित करते हुए बर्खास्त की कार्यवाही शुरू कर दी है।
ग्राम ढकरौली तहसील स्याना के राशन डीलर बाला देवी पत्नी रिशपाल सिंह के खिलाफ ग्रामीणों ने राशन की घट तोली करते हुए वीडियो बनाकर व राशन नहीं देने और अभद्र व्यवहार करने की शिकायत sdm साहब को कर दी थी, जिन्होंने शिकायत को संज्ञान में लेते हुए आपूर्ति विभाग व तहसीलदार को जांच करने के आदेश दिए थे। जांच में राशन डीलर की सारी खामियां खुलकर अधिकारियों के सामने आ गई। जवाबी कार्यवाही में sdm साहब ने राशन डीलर की दुकान को निलंबित करते हुए बर्खास्त की कार्यवाही शुरू कर दी है। मुकेश लोधी की रिपोर्ट।
इस खबर में इतना ही। UFT न्यूज़ 24 के साथ जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।